मणिपुर में अब एक बार फिर कोरोना संक्रमण की चपेट में आ चुका है। पूर्वोत्तर के इस राज्य में भी लगातार कोरोना संक्रमितों की संख्या में इजाफा हो रहा है। इस बार इम्फाल स्थित Jawaharlal Nehru institute of medical sciences के वीआरडीएल में कोरोना के पाँच नए पॉजिटिव मामले सामने आए हैं। ये सभी पाँच मामले चेन्नई से लौटे लोगों में से हैं जो चुराचांदपुर जिला अस्पताल के क्वारंटाइन सेंटर में थे। यहाँ बता दें कि कल इन पाँच मामलों के साथ कुल 16 केस सामने आए। इनमें एक तेईस दिन का बच्चा भी शामिल है। इसके साथ मणिपुर में अब कुल संक्रमितों की संख्या 25 हो गई है। इनमें 23 सक्रिय मामले हैं। बता रहे मणिपुर से जुड़ी एक अहम खबर, मणिपुर में अब मणिपुर अब एक बार फिर कोरोना संक्रमण की चपेट में आ चुका है। पूर्वोत्तर के इस राज्य में जहाँ लगातार कोरोना संक्रमितों की संख्या में इजाफा देखा जा रहा है, इस बार इम्फाल स्थित Jawaharlal Nehru institute of medical sciences के वीआरडीएल में कोरोना के पाँच नए पॉजिटिव मामले सामने आए हैं। ये सभी पाँच मामले चेन्नई से लौटे लोगों में से हैं जो चुराचांदपुर जिला अस्पताल के क्वारंटाइन सेंटर में थे। कल इन पाँच मामलों के साथ कुल 16 केस सामने आ चुके हैं। इनमें एक 23 दिन का बच्चा भी शामिल है। इसी के साथ मणिपुर में अब कुल संक्रमितों की संख्या 25 हो गई है, वहीं 23 सक्रिय मामले हैं। और मणिपुर से जुड़ी जा, ताज़ा जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता शरद चंद्र, जिस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़े हैं। जी शरद, जानना चाहेंगे आपसे वहां की स्थिति कैसी है? एक तेईस तेईस दिन का बच्चा भी संक्रमित हो चुका है।
हाँ बिल्कुल दुलोमनी, ये कल की दिन जो है सबसे भारी संख्या पर ये संक्रमित होने की ये खबर है। मणिपुर में लगातार 24 मार्च से मणिपुर में जब दो ही केस थे, एक एक 24 मार्च को और एक अप्रैल को हुई थी। उसके बाद दोनों दुरुस्त हो करके अपने घर पे वापस चल दिए थे और उसके बाद राज्य सरकार ने मणिपुर को COVID-19 ज़ीरो केस राज्य घोषित किया गया था। उसके बाद फिर ये 14 मई को जब एक एक लड़का एक लड़का जो मुंबई से जब उनको कैंसर ट्रीटमेंट के लिए मुंबई जाना पड़ा और उनकी वापसी में उनको तुरंत ही क्वारंटाइन सेंटर में रखा गया। उसके बाद अब उनकी टेस्ट हुई तो उस इसमें संक्रमित होने की उनकी जांच में पाए गए और अभी तक जो कल की मामला जो है एक ही दिन में 16 लोगों की संक्रमित होना मणिपुर जैसे छोटा राज्य में ये बहुत भारी मात्रा पर लिया जा रहा है। और हालांकि जो भी लोग जो बाहर से दूसरे राज्यों से जो मणिपुर वापस आ चुके हैं उनकी हर किसी की टेस्टिंग होने की अभी सरकार ने हरी झंडी दे दिया गया। और साथ साथ ये भी बताना चाहूँगा कि दर्शकों को कि मणिपुर में कल करीब कुल मिला करके 405 सैंपल टेस्ट किए गए थे, उसको भरा करके दिन में डेढ़ हजार दिन में डेढ़ हजार टेस्ट करने की अभी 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 उनने तैयारी तैयारियां की गई है। और ये तो टेस्ट जो है जैन हॉस्पिटल की VRDL और रिम्स हॉस्पिटल की VRDL दोनों लैब में किया जाएगा। और आने वालों दिनों में हम ये देख सकते हैं कि जो टेस्टिंग की संख्या जो है बढ़ा करके डेढ़ हजार तक टेस्ट होने की अभी भी हम लोग के पास खबर मिली है। दुलुमनी
जी शरद, जानना चाहेंगे जो ये छोटा सा बच्चा है, नवजात है, उसकी देखरेख कैसे की जा रही है? बेहद ही सिर्फ 23 दिन का है यह बच्चा।
बिल्कुल, उनकी स्वास्थ्य को लेके डॉक्टरों की अंदर में भी काफ़ी चिंता की विषय है ये। हालांकि ये चुराचांदपुर डिस्ट्रिक्ट में ये इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन में ही जब, जब से उन लोग मणिपुर लौटे हैं तब से ये लोग क्वारंटाइन इंस्टीट्यूशन क्वारंटाइन सेंटर में है। हालांकि उनकी सैंपल ले लिया गया था चुराचांदपुर से, चुराचांदपुर से फिर इम्फाल लाया गया था और उनकी टेस्ट जो है ये दोनों हॉस्पिटल में जेनिम्स की वी आर डी एल और रिम्स की वी आर डी एल में दोनों ये हॉस्पिटल में किया गया था। और कल जो उनकी रिजल्ट आने में एक, एक की शाम को आई थी थोड़ा जल्दी में, और देर शाम को फिर पाँच लोगों की आई, सबसे पहले ग्यारह लोगों की आई। कुल मिलाकर के संख्या जो है एक ही दिन में सोलह लोगों की COVID-19 से संक्रमित होने की खबर है। और साथ साथ उसके साथ साथ मणिपुर में अभी सक्रिय जो एक्टिव मामला जो है ये तेईस पर पहुंच चुका है। हालांकि दो की स्वास्थ्य में दुरुस्त होने की बात उनको हॉस्पिटल से डिस्चार्ज किया गया था काफ़ी दिन पहले। उनकी अगर गिनती करें तो मणिपुर में कंफर्म केस जो है वो पच्चीस तक पहुंच चुके हैं। हालांकि तेईस सक्रिय मामला है। दुलोमने
जी शरद, एक और बात जानना चाहेंगे, जैसा कि क्वारंटाइन सेंटर से सबसे ज़्यादा मामले अभी सामने आ रहे हैं, बाहर से लोग अभी क्वारंटाइन सेंटर में रखे जा रहे हैं। इस बीच क्या आज भी क्वारंटाइन सेंटर में दूसरे लोगों को लाया जा रहा है या फिर क्वारंटाइन सेंटर में वहां पर व्यवस्था, सावधानियां कैसी बरती जा रही हैं?
दुलोमनी, सबसे पहले मैं दर्शकों को ये बताना चाहूँगा कि मणिपुर में कुल मिलाकर के एक सौ बीस जैसे इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन या कम्युनिटी लेवल की क्वारंटाइन सेंटर पहले से ही खोल दिया गया था और जो भी बाहर दूसरे राज्य से जो वापस आ रहा है उनको घर न जाने दे करके क्वारंटाइन सेंटर में ही रखा गया। ये बड़ी, बड़ी राहत की खबर है क्योंकि जो भी वापसी की है उनको घर जाने से रोका गया था, उनको क्वारंटाइन सेंटर में रखा गया। और हालांकि मणिपुर में अभी तक अगर कल तक की अगर गिनती हम याद करें तो कल तक दस हज़ार लोगों की वापसी हो चुकी है। अभी भी पाँच हज़ार करीब करीब और भी वापसी करना है। उस बात को लेकर के जो भी मणिपुर में जो हर डिस्ट्रिक्ट में जो बनाया गया क्वारंटाइन सेंटर एक सौ बीस उसमें रखने की संभावना है। दलोमनी किसी को घर नहीं जाने दिया जाएगा। दलोमनी।